नमस्कार फ्रेंड्स, Planet Hub चैनल में आप सभी का फिर से हार्दिक स्वागत है। और इस बार सब्जेक्ट रहेगा मकर राशि gold coin, gold coin, golden periods और बहुत बड़ा धनदायक पीरियड साबित होने वाला है। अभी जो समय आने वाला है वो आपकी जिंदगी में एक बहुत बड़ा मिरेकल होगा, बहुत बड़ा गेम चेंजर साबित होने वाला है, बहुत बड़ा खजाना खुलने वाला है। आपकी कुंडली की रेंज के हिसाब से खजाना खुलेगा, ऐसा नहीं कि बहुत सारे करोड़ों खरबों रुपए आपके पास आ जाएँगे, लेकिन जैसी कुंडली है वैसा आपको धन लाभ होना होना और होना तय है। तो यहाँ जो समय अभी आने वाला है 5 फरवरी से लेकर 12/5 तक, यहाँ जो समय है वो आपका बहुत बढ़िया है। क्यों कि यहाँ ऑलरेडी अभी गुरु फोर्थ हाउस में भ्रमण कर रहे हैं, राहु यहाँ थर्ड हाउस में भ्रमण कर रहे हैं। तो 12-5 फरवरी से जो सिचुएशन बनने वाली है 12-5 तक, क्योंकि देखो 5 तारीख को फरवरी की मंगल मकर राशि में भ्रमण करने वाला है और बहुत ही बढ़िया ये इसका जो परिभ्रमण है मंगल का, वो आपको उसका लाभ मिलने वाला है। मंगल यहाँ मकर राशि में भ्रमण करेंगे पांच दो दो हजार चौबीस को मंगल रात को नौ बजकर बयालीस मिनट पे अपने धनु राशि को छोड़ के मकर राशि में ऊंच की राशि में भ्रमण करेंगे और आपके जन्म के चंद्र के ऊपर उसका परिभ्रमण रहेगा। मंगल आपकी कुंडली में फोर्थ हाउस के और इलेवेंथ हाउस के लॉर्ड्स है। ये जो दोनों हाउस है वो बहुत ही पोटेंशियल माने जाते हैं पूरे बारह हाउस के अंदर, क्योंकि फोर्थ हाउस मकान, घर, गाड़ी, घोड़ा, संपत्ति, माँ, ये सब चीजों से लेकर सुख संपत्ति बढ़ाने के लिए और कैसी रहेगी उसके लिए फोर्थ हाउस को ही देखा जाता है। तो यहाँ ऑलरेडी जो गुरु महाराज भ्रमण कर रहे हैं वो मेष राशि में कर रहे हैं और मेष राशि का जो स्वामी है, उसका जो मालिक है वो घर का, वो है मंगल महाराज। और मंगल अपनी उच्च की राशि में अभी परिभ्रमण करेंगे पांच दो से रात को नौ बजकर बयालीस मिनट पे मंगल अपने मकर राशि में, उच्चत्व की राशि में परिभ्रमण करने वाले हैं। तो ये फोर्थ हाउस और इलेवेंथ हाउस का लॉर्ड से आपकी राशि के लिए, मकर राशि के लिए, तो यहाँ ये बहुत बड़ा आपके लिए काम बनाने के लिए आए हैं। कौन से काम? एक तो आपको आर्थिक लाभ होंगे, क्योंकि यहाँ वो इलेवेंथ हाउस के लॉर्ड है। जो इलेवेंथ हाउस होता है वो अर्निंग का, इनकम का, जो आपने मेहनत, प्रयत्न, एफर्ट किए हैं हर एक फील्ड के अंदर, उसका अभी आपको बहुत बड़ा फल मिलेगा। और आपकी प्रॉपर्टी यहाँ जो लंबे टाइम से आप सोच रहे हैं कि कब मेरा घर, कब मेरी गाड़ी, कब मेरा बंगला, कब मेरी ऑफिस, कब मेरी दुकान बने और कब मैं सेट हो जाऊं। तो ये समय अभी आपका आ गया है। बहुत लंबे समय के इंतजार के बाद ये योग आते हैं और जब योग आते हैं तो वो काम बना के हंड्रेड परसेंट जाते हैं। खजाना खुलने वाला है अभी। वो खजाना कैसे खुलेगा उसके लिए भी दूसरे दो प्लैनेट्स अभी बाकी है। देखिए, बारह पांच को शुक्र अपनी धनु राशि को छोड़ के अपने मित्र की राशि मकर राशि में भ्रमण करने वाले हैं और वो करीबन सुबह चार बजकर बावन मिनट पे आ जाएंगे। शुक्र महाराज की बात कर रहे हैं। बारह पांच को शुक्र अपनी धनु राशि को छोड़ के मकर राशि में भ्रमण करेंगे और आपकी राशि कुंडली के लिए ये राजयोग कारक है। शुक्र आपका मेन प्लैनेट्स माना जाता है मकर राशि वालों के लिए, क्यों कि वो यहाँ कर्म स्थान और पंचम स्थान का स्वामी है। ये दोनों हाउस का स्वामी है, केंद्र और त्रिकोण का। ये है त्रिकोण और ये है केंद्र। जब केंद्र और त्रिकोण का संगम होता है तभी राजयोग का निर्माण होता है कोई प्लैनेट्स का। तो यहाँ शुक्र खुद यहाँ विराजमान होंगे बारह पांच को, सॉरी बारह दो को। तो पांच तारीख को मंगल आएंगे और बारह तारीख को शुक्र आएंगे। और दूसरा एक प्लेनेट से जो ऑलरेडी पहले से आ चुका है वो है बुध महाराज। एक तारीख को वो आ गए हैं दो बजकर चौबीस मिनट पे। एक फरवरी को बुध का परिभ्रमण ऑलरेडी मकर राशि में शुरू हो गया है। तो देखिए, बहुत ही अच्छी अभी सिचुएशन बनी हुई है प्लैनेट्स की आपकी। देखो, बॉडी के ऊपर ये मेन हाउस गिना जाता है, जो लग्नेश है ये हाउस बहुत ही इंपॉर्टेंस काम करता है। फर्स्ट हाउस, अभी देखिए, भाग्य का स्वामी बुध, कर्म का स्वामी शुक्र और लाभ का स्वामी मंगल और साथ में चंद्र। चार प्लैनेट्स यहां परिभ्रमण कर रहे हैं आपकी बॉडी के ऊपर और वो चारों चार जो है वो मेन प्लैनेट्स है आपकी कुंडली के। एक तो भाग्य का स्वामी बुध, कर्म का स्वामी शुक्र और लाभ का स्वामी मंगल। ये तीनों का प्लैनेट्स का भ्रमण और साथ में चंद्र का मिलाप, वो भी शुभ ग्रह है। यहां कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है। शनि भी बहुत बढ़िया होके यहां बैठे हुए हैं धन स्थान के अंदर, शनि का परिभ्रमण। तो शनि भी एकदम पावरफुल होके सेकंड हाउस में बैठे हैं। लग्नेश ही इतना पावरफुल होके सेकंड हाउस में आके बैठा है, एक राजयोग का निर्माण कर रहा है। लेकिन दूसरे जो छोटे प्लैनेट्स है वो बहुत ही इंपॉर्टेंस होते हैं। जब तक छोटे प्लैनेट्स की चाबी नहीं लगती है तब तक वो खजाना नहीं खुलता है। तो ये जो हेडिंग हमने लगाया है, खजाना खुलने वाला है, बारह पांच तक यहाँ गुरु बारह पांच तक बैठे हैं, इसके लिए बारह पांच का समय दिया गया है। पांच तारीख को मंगल आएंगे, बारह तारीख को शुक्र आएंगे, बुध ऑलरेडी विराजमान है, लेकिन ये दोनों प्लैनेट्स की राह देखनी जरूरी है। लेकिन मंगल सबसे बड़ा प्लैनेट्स है यहाँ, क्योंकि वो फोर्थ हाउस और इलेवेंथ हाउस का लॉर्ड्स होके ऊंच का हो गया है। तो ये जब चारों प्लैनेट्स यहां बैठेंगे तो खजाना खुलना तय है। खजाना क्या खुल सकता है, क्या क्या पॉसिबिलिटी बन सकती है खजाने खुलने के अंदर। देखिए, एक तो आपका घर का जो सपना है, गाड़ी का जो सपना है, वो अभी पूरा होगा। बहुत ही इंतजार आपने कर लिए, बहुत समस्या घर के लिए आपने देखी हुई है, दुकान से, कामकाज से लगते मेन अभी काम आपका सेट होगा, बिजनेस सेट होगा, काम सेट होगा, अच्छी जॉब मिलेंगी, इंक्रीमेंट होगा जॉब के अंदर, नए नए सोर्सेस बनेंगे, नया प्लेसमेंट होगा, कोई प्रमोशन आपको मिल सकती है, नई जॉब आपको गवर्नमेंट भी लग सकती है, सरकारी नौकरी के पूरे योग यहां दिख रहे हैं, क्योंकि यहां गुरु बार बार नहीं आते फोर्थ हाउस में, तेरह साल बारह साल में पूरा राशि परिभ्रमण करके आते हैं। तो यहां मेष में गुरु आए हैं, राहु अपनी पोजीशन संभाल के बैठे हैं थर्ड हाउस में। सबसे राजयोग कारक तो यहां राहु है। तीसरा राहु व्यक्ति को बहुत धनी बनाता है, बहुत ही बलवान गिना जाता है थर्ड हाउस का राहु। तो यहां गुरु फोर्थ हाउस में सभी सुख संपत्ति आपको मिलने वाली है। कोई विल वारसे से पैसे मिल सकते, कोई जमीन से बड़ा पैसा आप कमा सकते हो, कोई आपकी जमीन बिक सकती है, कोई भर घर बिक सकता है, ऑफिस बिक के आप दस रुपए की ऑफिस को बेच के आप समझो सामने पांच रुपए का काम, अच्छी जॉब, मतलब वहां से बहुत बड़ा मुनाफा कमा के कम पैसों में आप अपना सब काम निकाल सकते हैं। मतलब प्रॉफिट आपको ज्यादा होगा। दस रुपए की जगह है आपकी तो आपको अभी समझो बीस रुपया मिल सकता है, तीस रुपया मिल सकता है। वैसे यहां संजोग बन रहे हुए हैं। तो अभी अप्रोप्रिएट टाइम है आप घर के बारे में सोचने के लिए, गाड़ी के बारे में सोचने के लिए, अपनी जो जॉब है उसमें कैसे प्लेसमेंट करना है, कुछ बदलना है, कुछ कहाँ ये मूवमेंट करना है, माइग्रेट करना है, वो सब समय अभी सही आया हुआ है। तो ये जो बारह पांच का समय है, जब तक यहाँ गुरु बैठे हुए हैं, मकर राशि वालों के लिए अति अति शुभ समय है। और ये जब तीन प्लेनेट साथ निभाएंगे तो और ये गुरु का बल बढ़ जाने वाला है, क्योंकि मंगल भी यहाँ ऊंच के हुए हैं, शुक्र बुध भी यहाँ खुद मंगल का साथ देने के लिए आए हैं। तो ये बहुत बड़ी बात है, क्योंकि जब भी, भी भाग्य कर्मेश और लाभेश का संजोग होता है, जब युति बनाते, जब कंजक्शन करता है, तो कोई ना कोई बड़ी घटना बनती है और वो भी पॉजिटिव बनती है, जिससे आपके सभी समस्या, सभी प्रॉब्लम यहां दूर हो सकते हैं और धन का खजाना आपके लिए खुल सकता है, कुछ भी हो सकता है।
कहीं से भी पैसे आ सकते हैं, लॉटरी से आ सकते हैं, कोई आपका कोई काम बन सकता है, जो लंबे टाइम से आपने वो मेहनत करके रखा है, वो एकदम से आपके सामने आके वो काम इंप्लीमेंट हो जाएगा। अचानक कोई धन लाभ हो सकता है, नई पहचान हो सकती है, नया सर्कल मिल सकता है, नए ग्रुप मिल सकते हैं, नए दोस्त बन सकते हैं, जिससे आपको बहुत बड़ा धन लाभ मिल सकता है। और यहाँ Makar Rashi वालों के लिए खजाना खुलने का समय आ गया है। गुरु अपनी पोजीशन बना के बैठ गए हैं, देने के लिए तैयार हो गए, क्योंकि अभी उनके पास बहुत ही कम समय है, बारह पांच तक का ही समय बचा हुआ है। और गुरु ही एक ऐसे प्लेनेट्स है जो सबसे शुभ ग्रह माने जाते हैं ब्रह्मांड के, और वो ही शुभ फल प्रदान करने के लिए अपने आवश्यक चीजों को दे सकते हैं। यहाँ गुरु पहले पॉजिटिव होने चाहिए, फिर ये छोटे प्लैनेट्स अपना खेल खेलते हैं। लेकिन गुरु का पॉजिटिव होना जरूरी है, उनका टाइमिंग होना जरूरी है। जब टाइमिंग उनका आता है तब वो काम करते हैं। बारह पांच तक उनके लिए ये हाउस बहुत इंपॉर्टेंस है। सभी देखिए, गुरु यहाँ वापस एट हाउस को भी देख रहे हैं अपने पंचम नजर से। ये ही बहुत बड़ा नजर यहाँ इनकी गिर रही है। ये हाउस जो है वो सूर्य की राशि है और खुद गुरु के मित्र की राशि है। सूर्य नारायण देव की राशि गुरु के एक अच्छे ग्रुप सर्कल में आती है। सूर्य है, मंगल है, केतु है, ये सब सूर्य के परम मित्र हैं। तो उनकी राशि को जब गुरु देखते हैं तो यहाँ विल वारसे से, जमीन से, कोई अचानक धन लाभ से, कोई लॉटरी योग से, कोई ना कोई ऐसे योग से अभी आपका काम बहुत बड़ा बन सकता है। तो तैयार हो जाइए शस्त्र सरंजाम लेके, क्योंकि बारह पांच तक ये समय बैठा है, इसके बाद बात अलग हो जाएगी। लेकिन जब तक वो समय बैठा है तब तक अपने को पूरा उसका फायदा उठाना है। बहुत सारे व्यक्ति हमें कमेंट्स में लिखते हैं कि गुरुजी आपसे सलाह मशवरा करना है, हमारे कुछ समस्या है जो हम आपसे मशवरा करना चाहते हैं, परामर्श करना चाहते हैं, तो वो कैसे कर सके। देखिए, यहाँ हमने उनके लिए जो बहुत सारे प्रॉब्लम में है, बहुत सारी समस्या देख रहे हैं, या शादी ब्याह से वंचित है, नौकरी नहीं मिल रही है, जॉब नहीं मिल रही है, बिजनेस सेट नहीं हो रहा है, लव अफेयर से काफी इफेक्टेड है, हस्बैंड वाइफ के झगड़े हैं, ये सब चीजें यहाँ सब फेस कर रहे हैं। तो यहाँ उनके परामर्श चाहिए तो बहुत मामूली हमने सब रेट रखा है जो सबको अफोर्डेबल है। वन क्वेश्चन अगर आप करना चाहते हैं तो आपको 299 पेड करना पड़ेगा। अगर आपके दो सवाल है तो आपको 399 पेड करना पड़ेगा। और आप चाहते हैं कि हम आपसे पूरे फुल एनालिसिस चाहते हैं कि हमारा भविष्य कैसा होगा, क्या आगे हमारे भविष्य में लिखा हुआ है, क्या क्या प्रॉब्लम है, क्या रेमेडीज हमको करनी चाहिए जिससे हमारा आने वाला कल संवर सकता है। आपके ग्रह अलग हो और आप कोई दूसरी दिशा में जा रहे हो तो उसका फल भी नहीं मिलता है। आपको जाना है बंबई और आप जा रहे हो दिल्ली, तो यहाँ ग्रह फिर उल्टी दिशा में काम करते हैं। सलाह मशवरा बहुत जरूरी होता है, क्योंकि ये शास्त्र है, ये पांच हजार साल पुराना शास्त्र है और बहुत ही सटीक है। तो उससे आप बहुत सारी जानकारी जीवन से जुटी हुई ले सकते हैं, अपनी समस्या प्रॉब्लम का निवारण कर सकते हैं। हमारा व्हाट्सएप नंबर है double nine zero nine two four one four five one. ये नंबर पे आपको व्हाट्सएप करना है, हाय हेलो लिखना है, तो पूरा आपको ये प्लान आ जाएगा और नंबर आ जाएगा, कैसे आपको फीस देनी है, क्या करना है, तो आप सलाह मशवरा ले सकते हैं। छोटी सी एक सलाह भी जिंदगी बदल सकती है आपकी। बहुत सारे प्रॉब्लम में से आप बाहर हो सकते हो और बहुत नॉमिनल चार्जेस लग के जो सब अपने जीवन को सुधार सके, आगे आने वाला कल संवार सके। अच्छे रहो, बढ़िया रहो, खूब आगे बढ़ो।